हुआ फइंट श्वागत हैं आप सभी का एक नई वीडियो के साथ और आज एक वीडियो में मैं आपको इंस्पायर स्कोलर्सीप को लेकर के कुछ बेसिक जान कारे हैं हो बताने वाला हूं student को inspire scholarship को लेकर के काफी सारे doubts है उन सब doubts को आज मैं यहाँ पे clear करने वाला हूँ जैसे forum भरने के बाद उसको edit किया जा सकता है कि bank detail है वो हमें कब भरने होती है इसके लावा का certificate है वो हमें कब upload करना होता है online यदि portal forum भरते समय यदि कोई college या university आपको नहीं मिल रहे है तो उसका क्या समादान है इसके लाव forum finally submit होने के बाद आगे हमें क्या करना पड़ता है आगे की process क्या होती है पैसा हुआ हमारे account में किस परकार आता है इसी परकार के कुछ doubts है तो उन सभी doubts को मैं है clear करने वाला अगर आपका भी इस परकार का को doubts है inspire scholarship को ले करके तो या इस वीडियो के last तक आप बने रहे तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं दोस्तों सबसे पहले आपको जानकारी देना चाहूंगा देखिए inspire scholarship को ले करके मैंने काफी वीडियो बनाई है लेकिन फिर भी काफी सारे जो student है उनको inspire scholarship के काफी सारे doubts है अगर आपने पहले वाली वीडियो नहीं देखिए तो वो एक एक आप वीडियो देखिए चैनल पर विजिट करके लगबग आपके सारे doubts हैं यहां पर clear हो जाएंगो तो यहां पर कुछ basically doubts है जो लगबग सभी students मुझे बार-बार comment करके पुछा करते हैं तो उन सभी doubts को मैं यहां पर clear करने वाला हूँ और साथ में एक जानकरे आपको देखिए आगे की जो process है मैं आपको PC की screen पर ले जाकर दिखाऊँगा कि किस परकार से finally the forum submit हो जाता है और आगे की process क्या होती है किस तरह से forum approve होता है और इभायक की तरह किस तरह से हमारे पास notification होता है यह तो मैं आपको PC की screen पर ले जाकर बताऊँगा लेकिन इससे पहले कुछ basic doubts है पहला हाता है कि advice जो note होता है यहने inspire scholarship का जो certificate होता हो कहां से मिलता है तो यहाँ पर जानकर मैं देना चाहूँगा यह दि आपने 12 pass out कर लिए science से तो जिस board से आपने की हो चैया आपने state board से की हो या फिर CBC board से की हो कहीं से भी आपने की हो तो वो board के दोआरा जो inspire scholarship का एक certificate है जहां merit list में नमबर आता है एक percent के अंदर तो वो certificate तो आपको संबंदित board की website पर आपको मिल जाएगा अगर board की website पर आपको नहीं मिल रहा है तो आप संबंदित board की help line होती है वहाँ से आप phone कीजेगा तो उसके बारे में आपको यहां पर जानकारी है वो देदगी और यहां पर एक जानकारी यह दना चाहूँगा देखे अलग-लग जो board होते हैं अलग-लग जो state हैं जैसे RBC board एजमेर है, UP board है, MP board है जारकन board है, या फिर CBC है कोई भी board हो, तो सबकी जो merit होती है वो अलग-लग होती है, यहां पर सबकी समान नहीं होती है, यह जो merit होती है state board निकालता है, All India पर एक यह नहीं होती है, तो जो Inspire Scholarship का जो certificate है आपको अपने संबन्दित boards की website पे विजिट करके ही download हो करना पड़ेगा, ठीक है चलिए, दूसरा जो basic जो doubt होता है, students के सामनों यह है, कि अगर हमने forum भर दिया, और हमसे कोई गलती रहेगी, तो क्या उसको edit किया जा सकता है, नहीं दोस्तों, अगर एक बार आपने finally forum संबिट कर दिया, तो उसके बाद यदि कोई document upload करना भूल गई, कोई आप detail गलत आपने भरती, तो उसमें आप edit नहीं कर सकते, यदि आपके forum में कोई गलती रह जाती है, तो department के दुवारा आपको मौका दिया जाएगा, ऐसा नहीं है, जो कमी है, वो निकाली जाएगी, फिर आपको मौका दिया जाएगा, कि भी है, आपने ये document upload नहीं कि आप दुवारा upload कीजेगा, तो उसके लिए आपको थोड़ा सा wait करना पड़ेगा, और इसके लिए आपको बार बार जो भी आपने inspire scholarship जब आपने online forum संबिट करने के लिए जो registration किया था, तो आपके पास registration ID होने चाहिए, और आपकी mail ID है, जी समय आपने registration किया था, उस mail ID पर आपको notification वो आते रहेंगे, तो संबंदित अपनी mail ID और login ID के दोरा, आप समय समय पे चेक करते रहे जीजेगा, कि आपका फोर्म अप्रूव हाया या फिर कोई कमीन निकाली गई है, तो वो पूरी जानकारी दे दे, अगर अप्रूव और डिस अप्रूव हाया इसके बारे में आगे मैं आपको बताऊं, आप बने रे वीडियो के साथ, चलिए, अगली ये सबसे बड़ा जो डाउट होता हर एक इस्टूडेंट हमसे पूछता है, वो ये पूछता है कि बैंक डिटेल तो नहीं मांगे, जब अपन इंस्पायर इसकोलर सीब का फोरम भरते हैं तो बैंक डिटेल है वो मांगता नहीं हो आपे, तो देखिए फ्रेंट्स में आपको यहां कहना चाहूँगा, जब अपन पहली बार इंस्पायर इसकोलर सीब का फोरम ओनलाइन भरते हैं, तो उस समय हमें बैंक डिटेल नहीं बरनी होती है, बैंक डिटेल हमें तभी बरनी होती है, जब हमारा फोरम है, अप्रू कर दिया जाता है, डिपार्टमेंट के बार, वहां पे, जब हमारा फोरम अप्रू हो जाता है, तो बैंक डिटेल वो अपने आप मांग लेता है, वो भी मांग या आपको मैं बताऊँगा, ठीक है आप से मांगा नहीं हो, या फिर आपने अप्लोड करना भूल गया, उसकी जगए कोई दूसरा डोकुमेंट आपने अप्लोड कर दिया, तो आप थोड़ा से रेट कीजिएगा, जब डिपार्टमेंट के द्वारा आगा का नोटिफिकेशन आएगा, यह दिको कमी रह जाती है, तो वो भी आपको नोटिफिकेशन में मिल जाएगी, आप दुबारा अप्लोड है, वो कर सकते हैं, चलिए, अगला जो डाउट्स है, वो काफी सारे स्टुडेंट के हैं, कि जो कोलेज का इंडोस्मेंट, जो होता है, जो हमें अपलोड करना होता है, ओनलाइन फोरम जब अपन बरते हैं, तो देखें दोस्तों, जहां पर आपने जिस कोलेज में एडमिशन लिया, वहां पर आपको नोर्मली अपनिये गें, तो एक स्टेडिंग सर्टिफिकेट होता है, अध्यन्दत परमान पत्र हो अगला एक बेसिक साथ, एक डावट साथ है सबके लिए, कोलेज कौन शी होने चाहिए, प्राइवेट या फिर गोर्मेंट, तो देखें दोस्तों, यह मर्जी आपकी है, आप प्राइवेट में भी एडमिशन ले सकते हो, आप गोर्मेंट में एडमिशन ले सकते हो, लेकि अगला basic जो doubts भी आ रहा है कि college का नाम है जब आपन online forum भरते हैं तो हमें soya नहीं हो रहा है या तो हमारी university वो soya नहीं हो रही है या फिर हमारी college है वो soya नहीं हो रही है तो देखें दोस्तों यहां पर इसके दो करण हो सकते हैं पहला करण यह है या तो आपने गलत university है वो select की है ठीक है क्योंकि आपको पता है कि all India में हर state में काफी सारी जो university होती है और हर एक university के नीचे अलग-अलग college होती है तो सबसे पहले तो आपको अपनी university को है वो select करना है उसके बाद अपनी college को आपको select करना है अगर वहां पर भी आपको नहीं मिलता तो वहां पर जब आपन online forum भरते है तो एक all inner city का option आता है तो उसके अंदर all India की सारी university आ जाती है और सारी college है वो आ जाती ही मिल जाएगा अगर उसके बाद भी नहीं मिल रहा है तो दोस्तों आपको ध्यान रखना है या तो आपकी जो college है वो inspired scholarship के portal पर registered नहीं है अगर वो registered नहीं है तो या आप संबंदित college वालों से आपको संप्रेक करना और उनको जा कि ये बोलना कि आप अपनी college को inspired scholarship के portal पर registered करा हो इसके लिए भी जो department है college के लिए अलग जो एडवर्टाइजरी है वो उन्होंने जारी कर रखी है अलग दिशा निर्दे सा उनके लिए तो अगर college inspired scholarship के portal पर registered है तो वो so हो जाएगी अगर registered नहीं है तो वो so नहीं होगी अगर so नहीं हो रही है तो संबंदित आप college से संप्रक करें और उनको बताए कि college वो आप registered है वो करवा ले चली अगली एक basic सी जो problem आ रहे है साती होंगो कि forum finally submit करने के बाद जो hard copy होती है वो हमें कहां बेजनी होती है तो दोस्तों यहां पर देखिए आपको जानकारी देना चाहूँ है जब आपने online forum बद्या finally आपने submit कर दिया तो यह जो finally forum submit करने के बाद इसकी hard copy है वो आपको कहीं नहीं बेजनी है ना तो आपको college में जमा करवानी है और नहीं आपको department में बेजनी है यह hard copy केवल आपके पास सुरक्सित ही रखनी है क्योंकि इसकी आवसेक्ता आपको आगे पढ़ने वाली है तो ऐसे में आपको ना तो bypost बेजना है ना ही आपको online बेजना कहीं पर भी नहीं बेजना केवल आपके पास आपको सुरक्सित हो रखनी है चलिए इसके बाद एक जो basic doubts होता वो एक ब बाते हैं जो आपको आगे करने होगी लेकिन सबसे पहला काम होता है कि जब आपने finally forum submit कर दिया तो सबसे पहले जो department है आपके forum को चेक करेगा ठीक है यह दिवो उसमें जानकारी सही है और आप उस criteria के अंदर आते हो तो विया पहले आपका जो forum है वो department के दोरा अप्रू कर इसको आपको ध्यान में रखना है पहले department आपके forum को verify करेगा ठीक है यह नहीं अप्रूड करेगा अगर वो अप्रूड नहीं करता डिस अप्रूड करता तो फिर तो यह मतलब मामला खतम है अगर आपके document में को कमी रह जाती है जब आप online forum बरते और कोई कमी रह जाती है त इसके लिए आपको notification देदेगा कि आपके forum में यह कमिया है इनको आप सही करके आप दुबारा forum हो अप्लोड कीजेगा चलिए अब माँ आपको PC की screen पर ले जाकर दिखाता हूं एक ID है किसी student की उसको यूज करके माँ आपको दिखाता हूं कि किस तरह से जब आप finally forum submit कर दे बताता हूं लेकिन एक बात पहले ही clear कर देना चाता हूं देखिए यहां पर माँ आपको जब अपन inspire scholarship का finally forum submit कर देते हैं और submit करने के बाद आगे किया process है उस process के बारे में बता रहा हूं यहां forum कैसे apply किया जाता उसके बारे में नहीं बता रहा हूं अगर आपको forum apply करना है तो इसके लिए channel पर आप दूसरा video है वो दे सकते हैं आगर दोस्तों आपने finally forum submit कर दिया और आगे की process आपको जाननी है तो सबसे पहले आपको inspire scholarship की website पे visit करना है और visit करने के बाद यहां से आपको अपनी ID से login कर लेना है जिस ID से आपने registration किया था और जब आप login करोगे तो इस तरह का interface आपको यहां पर दिखाए देगा और यहां पर देखें आपको च्यार option मिल जाएंगे एंटरशिप का है scholarship का है follow ship का और faculty का हम तो scholarship के बार में बात कर रहे हैं तो इसी के बार में मैं आपको जानकारी बताऊंगा और यहें पर देखें आपको तीन और option मिल जात इसकला देखें के query के अंदर यह दी आपके forum में कोई कमी निकाले गई है और department के दौरा कोई note आपके forum पे डाला गया को query दी गई तो वो जानकारी आपको यहां मिल जाती है और announcement के अंदर यह दी scholarship को लेकर कोई नए अपडेट रिभाग के दौरा किये गए हैं कोई announcement किया तो वो जानकारी आपको यहां पे मिल जाती है ठीक है चलिए अब बात करते हैं जब अपने finally forum submit करते हैं तो उसका status कैसे पता लगाते हैं और आगे की process कैसे करते हैं तो आपको यहां पे देखें इस scholarship वाले option पे click करना है और जब आप scholarship वाले option पे click करो तो इस तरह का interface से अगर आप अपने application का status देखना चाते हो जब आप इस पे click करोगो तो यहां अपने application के number और अपने जनमतित्य जब आप डालोगे तो status का पता लगा सकते हो कि आपका forum का status क्या है department ने इसको reject किया है अप्रू किया है या फिर pending में पड़ा वो जानकार आप यहां से वो ले स आप देखें दोस्तों जब आपने पहली बार first year के अंदर यानि BAC first year के लिए पहली बार जब आप apply कर रहे हो और जब तक आपका forum department के दौरा अप्रू नहीं हो जाता है तब तक आपको यह 2-3 option ही आपको यहां देखने को मिलेंगा इसके लिए आपको कुछ भी नहीं क्योंकि हमने इस ID के दौरा एक नया जो forum है वो apply किया है जो department के दौरा फिलाल अप्रू नहीं किया और department के दौरा देखा नहीं गया अब माली जी आपने forum apply कर दिया संबिट कर दिया और उसके बाद यह department आपका forum चेक करता है और आगे कि वो क्या query देता है वो मैं आपको ब अगर मैं notification की बात कर रहा तो यहां पर देखिए notification में आपको इस तरह से notification मिल जाता है यहां पर देखिए forum अप्रू होने का और offer letter के बारे में कहा गया और यह notification यहां से offer letter है डाउनलोड है वो कर सकते है यह आपका forum अप्रू हो जाता है अगर reject होता है तो भी जानकर यह option है वो मिल जाएंगे जब आपका forum अप्रू हो जाता है यह department आपका forum देख लेता है किसी कारणो आपका forum reject कर देता है तो यह option नहीं मिलते है लेकिन अप्रू हो जाता है तो काफी सारे option है यहां आपको देखने को मिलेंगे लेकिन अपन नहीं वाले ID में देखिए तो student है उनको bank detail को लेकर कि काफी confusion है कि हमें bank detail हो कब डालनी है अब देखिए मैंने आपको पहले बताया थे कि bank detail जब आपका forum अप्रू होता है तो अप्रू होने के बाद आपको यहां पे डालनी है और जब आपका forum अप्रू हो जाता है तो सबसे पहले scholarship पर क्लिक करते है तो फो पार से पहले आपसे bank detail में पूछा जाता है, ठीक है, यहां से आपको अपनी bank detail हो डालना है, सबसे पहले आपको यहां पे अपना bank account हो डालना जो कि केवल SBI bank का होना चीए, किसी दूसरे bank का हो नहीं होना चीए, इसके बाद यहाँ पर IFC code डालने है, और यहाँ पर अपने bank passbook की जो front page है, उसकी photo आपको यहाँ पर upload करनी है, जो कि PDA format में होने चीए, और maximum size है, वो 1 MB होने चीए, यहाँ पर आपका अधार card है, वो आपको यहाँ पर डालना है, अगर पहले डाल दिया तो ठीक है, अगर नहीं डालना है, और यहाँ पर आपके अधार card की जो photo है, वो आपको upload करनी है, यह compulsory है, mandatory है, ठीक है, इसके बाद आपको यहाँ पर finally submit करना है, तो आपकी bank के detail है, यहाँ पर save हो और अधार card के साथ, आपका mobile number लिंक होना चीए, तबी आपकी जो scholarship है, आपके bank account में वो आएगी वरना नहीं आगी, और यहाँ पर देखें, बिल्कुल साफ साफ notification में कहा गया है, कि it is mandatory to link your bank detail with your अधार number to ensure the timely payment of your inspired scholarships, यह नहीं, यहाँ आप अपने inspired scholarship का timely से payments आते हैं, तो भ लिजिएगा, ठीक है, अगर दोस्तों यहाँ पर आपकी bank detail का option इस तरह से notification आपको नहीं मिलता है, फिर देखें, यहाँ पर आपको option मिल जाता है, bank details का, ठीक है, जब आप इस पर click करोगे, click करने के बाद इसी तरह का interface से दिखाए देगा, bank detail आप यहाँ से save हो कर सकते हो, अब यहाँ पर देखें, सबसे पहले, आपको यहाँ offer letter हो मिलता है, view offer letter, ठीक है, notification से भी download कर सकते हो, यहाँ से भी download कर सकते हो, तो चली मैं एक बार आपको offer letter हो दिखा देता हूँ, मैं directly इस पर click करता हूँ, click करने के बाद देखें, offer letter हो download होगा यहाँ और मैं इसको open हो कर registration number आपको मिल जाते हैं, इसी के साथ यहाँ पर आपको नाम मिल जाता है, और इस offer letter में पूरी detail आपको मिल जाती है, कि आगे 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 आपको क्या करना, क्या process करने है, कितनी आपको scholarship मिलेगी, कब मिलेगी, कैसे मिलेगी, पूरी जानकरी आपको इस offer letter में मिल जाती है, यहां पर देगे डिपार्टमेंट ने एक बात बिल्कुल साफ साफ यहां पर बता रखी है कि आपका जो bank account हो केवल SBI bank में होना चाहिए और आपके bank account के साथ आपका आधार card वो link होना चाहिए इसके अलाव एक बात यह भी साफ साफ यहां पर कहेगी है कि आपके bank account में transaction limit नह आपको किसी man branch में जाकर ही SBI account वो खुलवाना है और वो minor नहीं होना चाहिए इस बात को भी आपको ध्यान में रखना minor वाला account वो यहां नहीं चलेगा full account होना चाहिए तभी आपकी scholarship हो आपके bank में आएगी इसके बाद दोस्तों यहां पर देखिए पूरी process इस offer letter में आपक कि आपको जो scholarship है कैसी प्रस्तितियों में कम मिलेंगे यानि first year के बाद second year के बाद third year के बाद किस तरह से आपको मिलेगी वो पूरी process है आपको यहां मिल जाती है यहां पर देखिए year wise requirement आपको मिल जाता है first year में आपको क्या complete करना है second year में आपको क्या करना पूरी जानकारी मिल जाती है यह इस scholarship आप डाउनलोड करोगे तो आपको आसाने से वो पता लग जाएगा इसके बाद इसी offer later में आपको यहां renew की date मिल जाती है माली जे department के दोरा आपको offer later मिल जाता है फिर कौन सी साल के अंदर आपको form है वो दुवारा renew के लिए apply करना है अगर माली जी आ यहां पर आपको जानकारे मिल जाती है यहां देखिए फरर इंडर सेकिंडर घर संबिट कर लोगे यहांसे आपने जो form सम बिट किया था इसी ID पे आपको upload करने होंगे तो वो document आपको यहाँ पर click करके upload हैं वो करने हैं और वो document कौन-कौन से तो देखिए यहाँ पर fill हाल बोल रहा है कि please fill the bank detail सबसे पहले आपको bank detail वो fill करने हैं तभी वो document है आप upload कर पाओगे वरना आप upload नहीं कर पाओगे हलां कि मैं यहाँ पर bank detail फिल नहीं की है और मैं यह document वो apply भी नहीं कर रहा हूं क्योंकि किसी student की ID है इसलिए मैं किसी ज़्यादा इसके साथ छेड़खानी वो नहीं करूंगा इसके साथ यहाँ पर देखिए आपको proof of MSC enrollment का option भी आपको मिल जाता है इसका मतलब है यानि आपने BAC complete कर ली और MSC के लिए scholarship लेना चाहते हो तो उस समय आपको MSC का कोई proof है आपको यहाँ upload करना पड़ेगा college का proof आपको यहाँ पर देना पड़ेगा और इस पे click करके आप इसके बाद देखिए आगे आपको option मिल जाता है view installment status यानि department के दवारा आपको scholarship है वो कब और कितनी दी गई उसकी जानकारी आप यहाँ से ले सकते हो तो जब आप view और installment पे जब आप click करोगे तो इस तरह का option आपको यहाँ पर मिल जाता है और यहाँ पर उसकी पूरी जान को आपके bank account में transfer की गई है या नहीं की गई वो जानकारी आपको यहाँ पर मिल जाती है इसके बाद देखिए friends यहाँ पर देखिए आपको option मिल जाता है upload post completion form यहाँ पर देखिए मालीजी आपने BAC complete कर ली और MSC आपने complete कर ली तो MSC complete करने के बाद भी इसके किस्त बच जा आपको मिल जाता है view post completion letter यानि मालीजी आपने post graduate या MSC आपने complete कर ली तो वो letter है वो कौन सा है तो यहाँ से आप click करके वो letter भी आप download कर सकते हो और upload आप यहाँ से कर सकते हो ठीक है लेगन देखिए फिलाल इस student में यह बोल रहा है you are not eligible for this faculty इसका मतलब यह है कि फिलाल यह student का form है अभी तक इसने BAC complete नहीं किये इसलिए बोल रहा है ठीक है तो यह कुछ link आपको यहाँ पर मिल जाते है अब देखें नीचे एक link आपको मिल जाता है templates का templates का मतलब है कि मान लिजिए आपने first year complete कर ली और second year के अंदर आप इसे renew करना चाहते हैं तो कौन से जो document है वो आपको दुबारा upload करने पड़ेगे तो उनकी एक proof है आपको यहाँ पर मिल जाता है वो document का format आपको यहाँ पर मिल जाता है तो जैसे performance report पे आप जब click करोगे तो यहाँ से एक letter है वो download हो जाएगा जैसे कि फिलहाल यहाँ पर download हो गया मैं उसको open करके दिखाता हूँ performance letter है इस परकार से होगा जो कि college के दुवारा आपको verify करवाना है जिस college में आपने admission लिया है और कौन सी class आपने पास किये कितने number आये हैं पूरी जानकर यहाँ पर आपको फिल करनी है attested आपको करवाना है और attested करवाने के बाद यह offer letter है आपको दुवारा यहाँ पर आके upload हो कर ने बीसी तो complete कर ली और मेच के अंदर enrollment किया है ठीक है यानि मेची फेस्ट इर के अंदर admission लिया है तो एक certificate आपको यहाँ पर upload करना पड़ेगा तो फोर्मेट आपको यहाँ पर मिल जाता है तो मैं directly यह format open करता हूं यहाँ तो इस तरह का format आपको मिल जाता है जब आपने यह फोर्मेट के दौरा वेरिफाइए करवा के अप्लोड किया था उसी परकार से MSC के लिए आपको यहां पे अप्लोड है वो करना तो यह फोर्मेट यहां से डाउनलोड कर सकते हैं यहां पर को प्रिंसिपल है उनसे वेरिफाइए करवा के आपको यहां पर अप्लोड है व और final आपने complete कर ली, उसके बाद completion एक forum होता है, वो आपको दुबारा यहाँ पे upload करना, जो की इस तरह से आपको मिल जाएगा, अलागि यह format वर्ड में open होगा, फिलाली open नहीं हो रहा है, तो यह format आप यहाँ से download करके वापस upload कर सकते हो, तो आपको जो scholarship है, वो MSC के बाद भी आपकी हो, मिल जाएगी, तो देखे friends, जब आपके forum अप्रू हो जाता है, तो अप्रू होने के बाद, आपके forum में, यहाँ आपकी जो profile, इसमें काफी सारे आपको link है, वो मिल जाते हैं, तो काफी सारे जो student है, वो इसी बात कारी है, वो नहीं ले पाओगे, चलिए, ID भी login होगी, और लगबग हमारे video है, वो भी complete हो गया, तो friends, यही वो process थी, जब आप finally forum submit कर दे हो, और submit करने के बाद आगे की process आपको इस परकार से करने हैं, साइद आपके सारे जो confused है, वो दूर हो गए, कि आपके सारे जो doubts है, वो clear हो गए, अगर इसके बावजुद भी clear नहीं है, तो यह वीडियो के नीचे आप comment कीजेगा, आगे की वीडियो में मैं आपकी help वो करता रहूँ है, और मुझे बताना कि आज की वीडियो आपको कैसे लिगे, अगर वीडियो आपको अच्छे लिगे उतार वीडियो को like कीजेगा, और अपने साथियों में इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा share कीजेगा, ताकि उनके भी doubts हो clear हो जाएं, और दोस्तों चेनल पर पहली बार आए हो, और वीडियो को भी पहली बार देख रहो और चेनल को अभी तक सब्सक्राइब ने किया, तो यार चेनल को सब्सक्राइब कर लिजेगा, सब्सक्राइब करने के बाद bell icon दबाने के बाद all notification उसे जरूर enable कीजेगा, ताकि जब भी मैं इस परकारी के कोई वीडियो डालो, उसकी एक सूचना, एक जानकारी है, वो आप तक है, वो पहुंच जैन, मिलते हैं फिंट्स अगली एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जैहिन, जै भारत!